नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 1 सितंबर 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस। वैसे मैं बता दूं आज एडिटोरियल नहीं है। 1 सितंबर 2022 को चूंकि कल गणेश चतुर्थी थी तो उसकी वजह से एडिटोरियल एक्चुअली न्यूज़पेपर ही नहीं आया है, तो फिर भी यहाँ पे जैसे तैसे कुछ न्यूज़ेस को इकट्ठा करके मैं आपके सामने ओवरऑल न्यूज़ एनालिसिस लेके आ रहा हूँ। इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं छूटनी चाहिए। United Nations Human Rights Commission की एक रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट में साफ साफ पॉइंट आउट किया है कि जिनजियांग रीजन में चाइना ने क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी किए हैं। इस बात को लेके काफ़ी पॉलिटिक्स हुई है। चाइना बोल रहा है कि वेस्टर्न कंट्रीज उसको टारगेट कर रही हैं, वेस्टर्न कंट्रीज बोल रही है कि चाइना ने अत्याचार किए हैं। न्यूज़ क्या है ये मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। उसके साथ साथ ओम बिरला साहब सुरीनाम गए हैं साउथ अमेरिका में। सुरीनाम में जाके उन्होंने बोला है कि इंडिया एक डेवलप्ड कंट्री बन जाएगा दो हज़ार सैंतालीस तक। ये क्या है इसको देखेंगे। ये जो डी नोटिफाइड ट्राइब्स हैं इनको अर्जेंटली मदद करने की जरूरत है, ऐसा रविंद्र भट्ट साहब ने बोला, इसे देखेंगे। मंकी पॉक्स के पचास हजार केसेस दुनिया भर में आ चुके हैं। अप्रैल से जून 2022 जो कि पहला क्वार्टर है 2022-23 फाइनेंशियल ईयर का, इसमें जीडीपी ग्रोथ रेट 13.5% हुई है पिछले साल के कंपैरिजन में। तो ये किस बेसिस पर हुई है, इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, रिजेंटमेंट। रिजेंटमेंट क्या होता है? फीलिंग ऑफ इंडिग्नेंट डिस्प्लेजर और persistent ill will at something regarded as wrong, insult और इंजुरी। बेसिकली कि एक खराब फीलिंग रखना है, एक डिस्प्लेजर रखना, feeling of displeasure and ill will, मतलब कुछ गलत हो रहा है, इंसल्ट हो रही है, इंजुरी टाइप की हो रही है, तो इस रिस्पेक्ट में एक डिस्प्लेजर, एक परसिस्टेंट इल की फीलिंग रखना, इसको आप बोलते हो रिजेंटमेंट। ओके, तो पहली न्यूज, वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके साथ बातचीत करने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। हो सके तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें, मैंडेटरी नहीं बट आप दबाएंगे तो it is definitely helpful. GS paper two government policies के रिस्पेक्ट में न्यूज इंपॉर्टेंट है। न्यूज ये है कि गवर्नमेंट ने विंडफॉल प्रॉफिट टैक्स लगा दिया है डीजल के ऊपर और जेट फ्यूल प्रोजेक्ट्स के ऊपर। डीजल के ऊपर अगर आप डीजल एक्सपोर्ट करते हो इंडिया से तो आपको साढ़े तेरह रुपये प्रति लीटर एक्सपोर्ट टैक्स भरना पड़ेगा, और जेट फ्यूल एक्सपोर्ट करते हो तो नौ रुपये प्रति लीटर भरना पड़ेगा। अब समझिए, पहले जीरो नहीं था, पहले सात रुपये प्रति लीटर था, इसको सात रुपये प्रति लीटर से साढ़े तेरह रुपये प्रति लीटर बढ़ा के किया गया है डीजल के लिए। और वहीं पे अगर आप एविएशन टर्बाइन फ्यूल, जिसको आप जेट फ्यूल बोलते हो, उसकी बात करो तो उसके लिए था पहले दो रुपये प्रति लीटर, उसको सात रुपया सॉरी उसको सात रुपये बढ़ाया गया प्रति लीटर, तो वो हो गया नौ रुपये प्रति लीटर। तो पहले जो jet fuel, aviation turbine fuel ATF के ऊपर जो एक्सपोर्ट टैक्स लगा था दो रुपये प्रति लीटर का, वो कर दिया गया है नौ रुपये प्रति लीटर। प्लस ओवरऑल अगर आप देखो तो जो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड क्रूड ऑयल है, इसको अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो पहले लेवी लग रही थी तेरह हजार पर टन, अब लग रही तेरह हजार तीन सौ, तो तीन सौ रुपये प्रति टन एक्सपोर्ट लेवी बढ़ाई गई है डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड क्रूड ऑयल के ऊपर।
वैसे ये जो एक्सपोर्ट टैक्सेस हैं लंबे समय से, मतलब लंबे समय पिछले कुछ महीनों से लगाए जा रहे हैं। अगस्त में इनको हटा दिया गया था। अभी के लिए डोमेस्टिकली प्रोड्यूस क्रूड ऑयल के ऊपर तेरह हज़ार रुपये पर टन था, तेरह हज़ार तीन सौ कर दिया गया उसको। पहले सत्रह हज़ार सात सौ पचास तक लगाया गया था, इसको कम करके तेरह हज़ार किया गया था, तेरह हज़ार से तेरह हज़ार तीन सौ किया गया। एक और बात, एटीएफ की एक्सपोर्ट के ऊपर सात रुपये प्रति लीटर से बढ़ाया गया, दो रुपये से नौ रुपये कर दिया गया। और डीजल के एक्सपोर्ट के ऊपर विंडफॉल प्रॉफिट टैक्स साढ़े तेरह रुपये कर दिया गया, पहले कितना था? सात रुपये। ठीक है भाई, तो छोटा सा विंडफॉल टैक्स क्या होता है? एक ऐसा टैक्स जो गवर्नमेंट लेवी करती है कुछ इंडस्ट्रीज के अगेंस्ट। देखिए, ऐसी इंडस्ट्रीज जो किसी अननेचुरल रीजन की वजह से एकदम से बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमाने लगे। विंडफॉल टैक्स मतलब होता है, एक होता है जेन्युइन प्रॉफिट कि हाँ भाई पूरे इन्वेस्टमेंट का दस परसेंट पंद्रह परसेंट कमा लिया। एक होता है कि भाई आपने किसी इवेंट का फायदा उठा के अननेसेसरी और इलॉजिकल अमाउंट ऑफ प्रॉफिट कमाया, जैसे कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया, रशिया यूक्रेन वॉर आया, तो उसके चलते इंडिया से जो क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट हो रहा है उस पर यहाँ के एक्सपोर्टर्स को काफी फायदा होगा, रिलायंस वगैरह को। अब नॉर्मल केस में सरकार कुछ नहीं करती, बट इंडिया के अंदर पेट्रोल के दाम बहुत बढ़ रहे हैं, तो इस कंटेक्स्ट में विंडफॉल टैक्स लगाना बहुत जरूरी था। तो विंडफॉल टैक्स एक सर्फ टैक्स है जो गवर्नमेंट लगाती है बिजनेसेस के ऊपर जिन्होंने एक्सपेंशन की वजह से बेनिफिट किया है। इसमें यह बताया जाता है कि ओवरऑल एक जगह के बेनिफिट्स को दूसरी जगह पर ट्रांसफर किया जा रहा है ताकि ओवरऑल इक्विटेबल ग्रोथ को हम इंश्योर कर सकें। जैसे लॉटरी वगैरह पर टैक्स लगाए जाते हैं ना, इनहेरिटेंस टैक्सेस की, पिताजी मरे तो सारा दौलत बेटे को मिल गई, बच्ची को मिल गई, लॉटरी पे आप एकदम से पैसा जीत गए, तो इन सब तरीके की चीज़ों पे जो टैक्स लगाया जाता है इसको भी कभी-कभी विंडफॉल टैक्स की कैटेगरी में रखा जाता है। अगली news GS paper two international reports human rights violation. UN ने एक साइट किया है possible crimes against humanity in China's Xinjiang. UN की ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात हो रही है। देखिए, चाइना ने डिस्क्रिमिनेटरी डिटेंशन किया उइगुर्स का और दूसरे मुस्लिम एथनिक ग्रुप्स का जिनजियांग रीजन में। क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी यहाँ पे कमिट किया चाइना ने, ऐसा ह्यूमन राइट्स ऑफिस बोलना है। और ह्यूमन राइट्स ऑफिस की जो चीफ है माइचेले बेचलेट, ओवरऑल कहीं ना कहीं मई में ये गई थी चाइना में, जिनजियांग रीजन में। उस समय पे इनका जो स्टेटमेंट आया था थोड़ा दबा हुआ था, सबको लग रहा था कि कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन अब ओवरऑल ओपनली रिपोर्ट ये बोल रही है कि टॉर्चर और राइट्स वायलेशन किए हैं बीजिंग ने इन उइगुर मुस्लिम्स के ऊपर। बीजिंग का क्या बोलना है कि भाई वेस्टर्न कंट्रीज हमको प्रेशराइज कर रही हैं। मैं आपको बता दूं, चाइना ने माइचले बैचलेट के ऊपर खतरनाक प्रेशर डाला है, वेस्टर्न कंट्रीज ने भी माइचले बैचलेट के ऊपर खतरनाक प्रेशर डाला है। वेस्टर्न कंट्रीज चाहती है तुम चाइना को क्रिटिसाइज करो, चाइना चाहता है हमें क्रिटिसाइज मत करो। माइचले बैचलेट ने बोला है कि भैया मेरे पास दोनों तरफ से प्रेशर आया, लेकिन मैंने कोई भी प्रेशर यहाँ पे नहीं लिया है। मेरा इकतीस अगस्त को टेन्योर खत्म हो रहा है, इकतीस अगस्त से पहले रिपोर्ट रिलीज करके जाऊंगी और इस रिपोर्ट में सब कुछ बता के जाऊंगी। और इस रिपोर्ट में ओपनली पॉइंट आउट किया है कि चाइना ने अत्याचार किया है उइगुर मुस्लिम्स के against. Uyghur Muslim predominantly Muslim minority Turkic ethnic group है, सेंट्रल ईस्ट एशिया इनका ओरिजिन है। इनकी जो लैंग्वेज है कुछ कुछ हद तक टर्किश जैसी है। सेंट्रल एशियन नेशंस जैसे कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, यहाँ पे रहने वाले लोगों से एथनिकली क्लोज हैं जिनजियांग में रहने वाले लोग। आप कह सकते हो कि ये उइगुर्स चाइना की जो 55 ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड एथनिक माइनॉरिटीज है उसमें से एक है, लेकिन इसको इंडिजीनियस ग्रुप मानने से चाइना मना करता है। अभी इंडिजीनियस ग्रुप नहीं मानते हो तो ये इलाका छोड़ दो, लेकिन चाइना वाला इलाका नहीं छोड़ते हैं, लोगों को नहीं रिकॉग्नाइज करते। उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान जैसे लोगों के साथ ओवरऑल हिस्टोरिकल और कल्चरल लिंक्स हैं इस जिनजियांग रीजन के लोगों का। और सबसे खास बात यह कि जो जिनजियांग है इसकी बहुत सारे इलाकों के साथ बाउंड्री लगती है। India, Pakistan, Russia, Afghanistan, total आठ कंट्रीज के साथ बाउंड्री लगती है। यहीं पे आपको नजर आ रहा है तजिकिस्तान के साथ बाउंड्री लग रही है, फिर अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री लग रही है, इंडिया के साथ तो लगी रही है भाई, ठीक है ना। नेपाल आपके लीजिए ऊपर किर्गिस्तान के साथ बाउंड्री लग रही है, कजाकिस्तान के साथ बाउंड्री लग रही है, छोटी सी बाउंड्री रशिया के साथ भी लग रही है, मंगोलिया के साथ बाउंड्री लग रही है, ठीक है। अच्छा, ओवरऑल इन जिनजियांग के उइगुर मुस्लिम्स का सपोर्ट कहीं अफगानिस्तान और जो बाकी जगह के आसपास के कंट्री के टेरर ग्रुप्स हैं वो ना सपोर्ट करने लगे चाइना की पॉलिसीज अगेंस्ट, इस बात को लेकर चाइना कभी-कभी थोड़ा एप्रीहेंसिव होता है। अच्छा, चाइना के चलते इकोनॉमिक डेवलपमेंट जिनजियांग में पहुंचा है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज वगैरह सेटअप की गई जिनजियांग में, तो नो डाउट इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी पहुंची जिनजियांग में, लेकिन उसके साथ साथ हैन चाइनीज लोग भी पहुंचे। जैसे कि आप इंडिया में कश्मीर की बात करो या फिर नॉर्थ ईस्ट की बात करो, तो कश्मीर नॉर्थ ईस्ट में क्या है कि डेवलपमेंट पहुंचानी है, लेकिन वहां के लोग चाहते हैं कि बाहर के ज्यादा लोग ना आए। तो इंडिया में प्रॉपर तरीके से इनर लाइन परमिट जैसे सिस्टम चला रखे हैं। आर्टिकल 35 से 370 था, अभी भी कश्मीर में आर्टिकल 35 से 370 हटा दिया गया, लेकिन तब भी कोई भी मुंह उठा के नहीं जा सकता। मेरे आपके जैसे लोग जाके कश्मीर में सेटल नहीं हो सकते, गवर्नमेंटल बेनिफिट्स नहीं ले सकते। लेकिन ऐसा जिनजियांग में नहीं है। जिनजियांग के अंदर बड़े तादाद में जो हैन चाइनीज लोग हैं वो जाके सेटल हो गए, तो जो वहाँ के लोकल उइगुर मुस्लिम्स हैं उनकी जॉब, नौकरियां, लाइवलीहुड, आइडेंटिटी थ्रेट के अंदर है। इसके चलते 2009 में एक दंगा हो गया था जहां पे 200 हैन चाइनीज लोगों को उइगुर ने मार दिया, उइगुर्स ने मार दिया या फिर कह लीजिए लड़ाई में मर गए। तो इस कंटेक्स्ट में चाइनीज सरकार उइगुर मुस्लिम्स के ऊपर इल्जाम लगाती कि ये टेररिज्म करते हैं, सेपरेटिज्म को फैलाते हैं। चाइना ने बोला है कि हम एजुकेशनल सेंटर्स चला रहे हैं। दुनिया बोलती कि डिटेंशन सेंटर चलाए जा रहे हैं जहां पे गलत तरीके से उइगुर मुस्लिम्स को कैद करके रखा गया, उनके खिलाफ अत्याचार किया जाता है, प्रोसिक्यूशन किया जाता है। लेकिन चाइना बोलता है कि नहीं भाई, हम कोई प्रोसिक्यूशन नहीं करते, हम तो एजुकेशन सेंटर चलाते हैं ताकि ये उइगुर मुस्लिम्स रेडिकलिज्म की तरफ ना चले जाएं, ये कुछ वोकेशनल स्किल सीखे और उसके बाद इंडस्ट्री वगैरह में काम कर सकें। तो ये ओवरऑल पूरा मुद्दा है। इस मुद्दे को लेके कहीं ना कहीं चाइना के अगेंस्ट इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स जो कमीशन है वो एडवर्स रिपोर्ट लेके आ रहा है। अगला GS paper two, constitution welfare of vulnerable population. यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस एस रविंद्र भट्ट बोल रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी संविधान के अंदर आप एक सेपरेट शेड्यूल बनाइए डी नोटिफाइड नोमैडिक और सेमोनोमैडिक ट्राइब्स के लिए, उनको prevention of atrocities against S C S T act के अंदर इंक्लूड किया जा सके। अभी के लिए क्या है कि कुछ ऐसी डीएनटी कम्युनिटीज हैं जिनको किसी भी एस सी एस टी या ओबीसी लिस्ट में नहीं इंक्लूड किया गया है। बहुत से को कर दिया गया है, बहुत से को नहीं किया गया है। एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और तीन ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट्स इस बात के ऊपर थेसिस कर रहे हैं कि ये दो सौ सड़सठ डीएनटी, एनटी और एसएनटी इनको एस सी एस टी या ओबीसी में रखें। 255 कम्युनिटीज में से 24 कम्युनिटी के ऊपर अपनी report archaeological survey of India submit कर, sorry, anthropological survey of India submit कर चुका है। Minister of social justice and empowerment इस बात पे काम कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रविंद्र भट्ट साहब का बोलना है कि ओवरऑल इस एक्सरसाइज के डीले के चलते गवर्नमेंट की सीड स्कीम इंप्लीमेंट नहीं हो पा रही। इसके बारे में मैंने कल भी बात की थी। सीड स्कीम मतलब scheme for economic empowerment of denotified nomadic and semi nomadic tribes. इसके अंदर ओवरऑल इन डीएनटी और एनटी और एसएनटी कैटेगरी के लोगों के लिए फ्री कॉम्पिटिटिव एग्जाम की कोचिंग, हेल्थ इंश्योरेंस, इनके क्लस्टर्स में लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज को अवेलेबल करवाना, घर के लिए इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस लेना, ये सब इस सीड स्कीम के अंदर एप्लीकेबल है। तो कहीं ना कहीं ये स्कीम का बेनिफिट इन लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा है, जो कि प्रॉपर तरीके से इन ट्राइब्स को एस सी, एस टी या ओबीसी में कैटेगराइज नहीं किया गया है। तो जितना जल्दी कैटेगराइजेशन हो जाएगा उतना बेटर रहेगा। अर्जेंट बेसिस पे कैटेगराइजेशन होना चाहिए, नहीं तो एक सेपरेट शेड्यूल प्रोवाइड कर दो इन लोगों के लिए, ऐसा रविंद्र भट्ट साहब बोल रहे हैं। देखिए 2017 में एक आईडेट कमीशन आया था। इस आईडेट कमीशन ने कॉम्प्रिहेंसिवली लिस्ट तैयार की थी डी नोटिफाइड, नोटिफाइड और सॉरी डी नोटिफाइड, नोमैडिक और सेमी नोमैडिक कम्युनिटीज की। तो basically overall constitutional action, constitutional जो मदद मिलती है S C S T O B C को, वो इन लोगों को मिल जाए, या तो इनको सेग्रीगेट कर दो आप S C S T O B C के अंदर, नहीं तो इनके लिए एक अलग से शेड्यूल बना दो। ये यहाँ पे रविंद्र भट्ट साहब बोल रहे हैं। ओके, हमें अर्जेंट बेसिस पे एक टाइमलाइन के हिसाब से करना है, नहीं तो लंबे समय तक इन लोगों को कोई भी बेनिफिट नहीं मिल पाएगा और ये वायलेशन होगा आर्टिकल 15 क्लॉज 1 और आर्टिकल 17 का। ठीक है ना भाई। तो ये ओवरऑल भट्ट साहब का बोलना है। डू you notified nomadic और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स क्या होती हैं? देखिए ये वो ट्राइब्स हैं जिनको अंग्रेजों ने क्रिमिनल बोल दिया था। They were the most vulnerable and deprived tribes. तो इनको बॉर्न क्रिमिनल्स बोलते थे ब्रिटिश रिजीम, और ब्रिटिश रिजीम ने क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट 1871 इंप्लीमेंट किया था इन लोगों को दबाने के लिए, इन लोगों को प्रोसिक्यूट करने के लिए। हालांकि इन लोगों के ऊपर से बॉर्न क्रिमिनल का ठप्पा भारत सरकार ने हटा दिया था उन्नीस सौ बावन में, फिर इनको बोल दिया गया डी नोटिफाइड ट्राइब्स। ठीक है ना। तो देखिए कुल मिला के अंग्रेजों के समय पे इन ट्राइब्स को प्रोसिक्यूट किया गया। ये बिल्कुल ही बीहड़ में रहते थे, अंग्रेजों के आप कह लो बनाए हुए नियम कानूनों के हिसाब से नहीं चलते थे, इसलिए बॉर्न क्रिमिनल्स बोल दिया अंग्रेजों ने इनको। लेकिन आज़ादी के बाद भी भले इनके ऊपर से क्रिमिनल का ठप्पा हटा दिया गया हो, लेकिन सारे गवर्नमेंटल बेनिफिट्स इन तक नहीं पहुंच पाए। सारी की सारी ट्राइब्स को एस सी, एस टी और ओबीसी के अंदर रिकॉग्निशन नहीं मिला। कुछ ट्राइब्स को मिला, बहुतों को नहीं मिला। तो जिनको नहीं मिला उनको जल्दी से जल्दी अवेलेबल कराया जाए, ये यहाँ पे हमारा टारगेट होना चाहिए।
फिर अगला GS paper two government policies intervention. Om Birla साहब पार्लियामेंट और लोकसभा के बिहाफ पे गए हैं सूरीनाम कंट्री में, और सूरीनाम नेशनल असेंबली के मेंबर्स को एड्रेस करते हुए बोला कि इंडिया दो तक एक डेवलप्ड कंट्री बन जाएगा। अब एक क्वेश्चन उठता है कि सूरीनाम कहाँ पे, तो ये दिख रहा है आपको साउथ अमेरिका का नक्शा। साउथ अमेरिका के नक्शा में जो छोटी सी कंट्री ग्रीन में आपको नजर आ रही है सूरीनाम। सूरीनाम की नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मैंने इंटेंशनली उनको यहाँ पे नहीं बताया, थोड़ी एक्सरसाइज मैं आपकी आप करो ये मैं चाहता हूँ। याद रखिएगा इस प्रकार की न्यूज ज्योग्राफी के रिस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हो सकता है कि आपसे यूपीएससी या किसी और एग्जाम में कोई इस प्रकार का एमसीक्यू पूछ दिया जाए कि which of the following countries fall north of the equator या साउथ ऑफ द इक्वेटर, समझ गए। इस प्रकार का सवाल पूछता है यूपीएससी, अक्सर कर पूछता है, और उसमें एक ऑप्शन सूरीनाम दे दिया जाए। तो इस पर्टिकुलर नक्शे से आपको साफ साफ नजर आ रहा है कि northern part of South America से इक्वेटर निकलता है और इक्वेटर के बिल्कुल नॉर्थ में है आपकी सूरीनाम कंट्री, ठीक है ना। तो अगर आपसे इस तरीके का कोई सवाल पूछा जाता है कि which of the countries fall north of the equator या fall south of the equator, और वहां पे ऑप्शन में सूरीनाम लिख रखा है, तो आपके दिमाग में अगर आपको ये भी याद है कि सूरीनाम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ रहा है, इक्वेटर के नॉर्थ में आ रहा है, तो भी ऑप्शन एलिमिनेशन में आपको थोड़ी बहुत मदद मिल जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से ज्योग्राफी को थोड़ा आप अप्रोच करिए। चलिए, तो ओम बिरला साहब इंडियन पार्लियामेंट्री डेलीगेशन को लेकर सूरीनाम के अंदर गए। Suriname north eastern coast of South America पढ़ते बता दिया। इंडिया डेवलप्ड स्टेट बनेगा दो तक, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात की है और इस कंटेक्स्ट में सूरीनाम की भी मदद करने की बात की है। सोशियो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन होगा इंडिया के अंदर, इंडिया जितना हो सकेगा सूरीनाम की यहाँ पे मदद करेगा। फिर यहाँ पे यह बताया जा रहा है, बिरला साहब ने क्या बोला, Debates and discussions on issues relating to people's welfare are encouraged in Parliament of India. Effective legislation are outcome of constructive debates and discussions on matters cutting across party lines. तो बेसिकली यहां पे यही बताया जा रहा है कि अगर आप इंडिया और सूरीनाम के हिस्टोरिकल और क्लोज रिलेशनशिप की बात करो तो उस कंटेक्स्ट में दोनों की डेमोक्रेसी को स्ट्रांग करने के लिए इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के आप कह लो फ्रेमवर्क के अंदर इंडिया सूरीनाम एक दूसरे के साथ इंगेज कर सकते हैं। तो ओवरऑल इंडिया और सूरीनाम इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे पार्लियामेंट्री आर्काइव्स की, पार्लियामेंट्री डॉक्यूमेंट्स की। इंडिया के जो भी कह लो आप पार्लियामेंट्री कवरिंग्स को जो प्रोसीडिंग्स होती हैं इनको लाइव स्ट्रीम किया जाएगा सूरीनाम के अंदर, सूरीनाम के पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स को इंडिया के अंदर लाइव स्ट्रीम किया जाएगा। रेसिप्रोकल टेलीकास्ट ऑफ कंटेंट्स यहाँ पे बनाया जाएगा। एक और यहाँ पे एमओयू साइन हुआ है Bureau of Indian Standards India की तरफ से और सूरीनाम की तरफ से Suriname Standard Bureau of Standardization. तो इन दोनों के बीच में ओवरऑल एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। देखिए इस प्रकार के एग्रीमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जब इंडिया और सूरीनाम के बीच में ट्रेड होगा तो बहुत सा ऐसा सामान होता है जो कि इंडिया के मार्केट में तब तक नहीं बिक सकता जब तक उसको बीआईएस ना प्राप्त हो। तो भारतीय बीआईएस इंस्पेक्टर सूरीनाम के अंदर जाएंगे, वहां की फैक्ट्रीज को स्टडी करेंगे और वहां पे बनने वाले माल को इंडिया के अंदर आने की परमिशन देंगे।
यही तब होगा जब इंडिया का माल एक्सपोर्ट होकर सुरीनाम में जाएगा। तो सुरीनाम जो ब्यूरो ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन है, वहाँ के लोग इंडिया के अंदर आएंगे, इंडिया की फैसिलिटीज़ का इंस्पेक्शन करेंगे और फिर अलाउ करेंगे कि हाँ भाई इंडिया के प्रोडक्ट्स को आप एक्सपोर्ट कर लो। सारे प्रोडक्ट्स में ऐसा नहीं होता, कुछ में ऐसा होता। तो इसीलिए स्टैंडर्डाइजेशन के रिस्पेक्ट में भी यहाँ पे एमओयू साइन हुआ है। फिर इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन क्या है? International organisation of national parliaments 1889 में पेरिस में स्टैब्लिश हुआ था by statesman Frederic Passy of France and William Randal Cremer of United Kingdom. तो basically United Nations regional parliamentary organisation, international governmental organisation, non governmental organisation के साथ मिलकर इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन काम करता है। 179 कंट्रीज इसकी मेंबर है, 13 रीजनल पार्लियामेंट्री असेंबलीज इसके एसोसिएट मेंबर हैं, इंडिया भी इसका मेंबर है। तो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के रिस्पेक्ट में हमने यहाँ पे बात की। और आज की आखिरी news, GDP growth surges to 13.5% in April June. तो इंडिया की जीडीपी अप्रैल से जून 2022 के क्वार्टर में 13.5% पे बढ़ी है। यही अप्रैल से जून 2021 में जो ग्रोथ रेट थी वो 4.1% थी, इस साल है 13.5%, ऐसा बताया है ministry of statistics and programme implementation ने। ये जो शार्प अपटेक ग्रोथ में देखने को मिला, ये एक फेवरेबल बेस इफेक्ट की वजह से देखने को मिला है। 2021 में इसी टाइम पीरियड में एक तगड़ी इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी, तो डेवलपमेंट हो रही थी, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, बट उस स्पीड पे नहीं हो रही थी। यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिकल फिगर्स को कंपेयर किया गया है। 2012 फाइनेंशियल ईयर से लेके अब तक क्वार्टर वाइज डाटा अवेलेबल है। तो अप्रैल मई जून 2012 से लेके अब तक क्वार्टर वाइज डाटा अवेलेबल है, जिसमें सबसे ज्यादा ग्रोथ अगर देखने को मिली थी तो वो अप्रैल से जून 2021 में अप्रैल से जून 2020 के कंपैरिजन में देखने को मिली थी। आपको पता होगा अप्रैल से जून 2020 ऑलमोस्ट पैंडेमिक शुरू ही हुआ था, पूरा देश बंद पड़ा था। तो अप्रैल से जून 2020 के रिस्पेक्ट में अप्रैल से जून 2022 में जो ग्रोथ रेट देखने को मिली थी वो थी 20.1%। और अप्रैल से जून 2021 के रिस्पेक्ट में 2022 की जो ग्रोथ रेट है वो है 13.5%। हालांकि एक्सपेक्ट की गई थी कि 16.2% होगी, लेकिन 13.5% ही यहाँ पे देखने को मिल रही है। एग्रीकल्चर सेक्टर में जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है वो 4.5% से बढ़ा है अप्रैल से जून 2022 में, जो कि अप्रैल से जून 2021 के कंपैरिजन में दुगना ज्यादा है और जनवरी से मार्च 2021 के 2022 के कंपैरिजन में भी ज्यादा नजर आ रहा है। एक और न्यूज है दोस्तों जीएस पेपर 2 हेल्थ में, world monkey pox outbreak tops 50,000। 50,000 monkey pox के केसेस दुनिया भर में यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन यूरोप और यूनाइटेड स्टेट्स में केसेस थोड़े कम होते भी नजर आ रहे हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का डैशबोर्ड ये बताता है हमें कि ओवरऑल मंकी पॉक्स के दुनिया भर में पाँच पचास हजार चार सौ छियानवे केसेस हैं, 16 डेथ्स भी यहाँ पे रिपोर्ट हुई हैं। WHO chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ने बोला है कि जो नए इन्फेक्शन खत्म हो रहे हैं, इससे हम ये कह सकते हैं कि हाँ चलो भाई मंकी पॉक्स के फैलाव को तो हम कुछ हद तक रोक पा रहे हैं। बहुत सी कंट्रीज में जहां पे इन्फेक्शन बढ़ रहे थे थोड़े कम होते नजर आ रहे हैं।
जर्मनी और नीदरलैंड्स में आउटब्रेक स्लो होता नजर आ रहा है। ओवरऑल अगर आप देखो तो मंकी पॉक्स के केसेस 101 टेरिटरीज से आए थे, जिसमें बावन टेरिटरीज ने नए केसेस रिपोर्ट किए पिछले सात दिन में, और 27 कंट्रीज तो ऐसी जहां पे सिंगल डिजिट्स में केसेस हैं। सबसे ज़्यादा केसेस यूएस में सत्रह चौ नौ सौ चौरानवे, स्पेन में साढ़े छः हज़ार, ब्राज़ील में सैंतालीस सौ लगभग, फ्रांस में पैंतीस सौ, जर्मनी में चौंतीस सौ, ब्रिटेन में चौंतीस सौ, पेरू में चौदह सौ तिरसठ, कनाडा में लगभग बारह सौ और नीदरलैंड्स में लगभग बारह सौ। <clears throat> Monkey pox के क्या क्या होता है, किस प्रकार के सिम्टम्स है, ये मैं पहले आपको बता चुका हूँ। डेथ्स की बात की जाए तो नाइजीरिया ने चार डेथ्स रिपोर्ट की हैं डब्ल्यू एच ओ को, घाना ने तीन, स्पेन और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक ने दो दो, ब्राज़ील, बेल्जियम, इक्वाडोर, इंडिया और क्यूबा ने एक एक मौत यहाँ पे रिपोर्ट की है। मंकी पॉक्स वायरस एक वायरल जूनोटिक डिजीज है। जिस प्रकार से स्मॉल पॉक्स ह्यूमन में होता है, उस प्रकार से मंकी पॉक्स आपका बंदरों में होता है। तो बंदरों में, एप्स में, रोडेंट्स जैसे राइस मैट, स्क्विरल्स और प्रेरी डॉग्स और रैबिट्स के थ्रू भी ये पर्टिकुलर मंकी पॉक्स का वायरस फैलता है। ठीक है भाई, तो ये था आज का Current Affairs. दोस्तों देखिए ज़्यादा था नहीं, न्यूज़पेपर आज The Hindu छपा नहीं है तो न्यूज़ थोड़ी कम है गणेश चतुर्थी के चलते, लेकिन फिर भी कंटिन्यूटी के रिस्पेक्ट में मैंने यहाँ पे वीडियो बना दी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जैसे तैसे आइडेंटिफाई करके। Thank you for watching. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें। Have a great difference, good bye, ध्यान रखिए अपना।